Welcome to Green Board, मेरा नाम है Mandeep. इस वीडियो में करेंगे क्लास 10th के subject maths chapter number 3, जिसका नाम है pair of linear equations in two variables है। इस चैप्टर की ये इंट्रोडक्शन वीडियो होगी। इंट्रोडक्शन में हमें क्या चीजें समझनी है, एक्सरसाइज के क्वेश्चन से रिलेटेड जो भी कॉन्सेप्ट हैं, जो भी फॉर्मूले हैं, उन सभी चीजों को इस इंट्रोडक्शन वीडियो में समझेंगे एग्जाम्पल्स के साथ है। सो न्यू NCERT बुक के अकॉर्डिंग जो भी pair of linear equation in two variables के कॉन्सेप्ट हैं उनको समझने के लिए चलते हैं अगले पेज पर। इंट्रोडक्शन में सबसे पहले जो भी हमारा चैप्टर का इतना बड़ा सा नेम है pair of linear equation in two variables, इसी नेम को डिकोड करते हैं। एक्चुअल में हमें समझना क्या है इस चैप्टर में, तो सबसे पहले इस नेम में मेरे सामने आता है लीनियर इक्वेशन से। पॉलिनोमियल वाला जो चैप्टर था यानी कि चैप्टर नंबर 2, उसमें आपको बताया गया था किस किस टाइप के पॉलिनोमियल होते हैं और लीनियर इक्वेशन किसको कहा जाता है, लीनियर पॉलिनोमियल किसे कहा जाता है। अगर आपको याद हो तो मैंने कुछ इस तरह का एग्जाम्पल भी दिया था, टू एक्स प्लस में वन इक्वल्स टू में जीरो। यहां पर जो भी हमारा वेरिएबल है, वेरिएबल x है, इसकी डिग्री कितनी है, जो भी हमारी ये इक्वेशन है इसकी डिग्री 1 है। तो कोई भी ऐसा पॉलिनोमियल जिसकी डिग्री 1 होती है उसे लीनियर पॉलिनोमियल या फिर लीनियर इक्वेशन कह सकते हैं। ये हमारा लीनियर इक्वेशन हो गई। अब यहां पर चैप्टर के नेम में क्या कहा गया है कि लीनियर इक्वेशंस का पेयर, यानी कि हमें दो इकट्ठी इक्वेशन मिलेंगी। पेयर क्या होता है, पेयर में दो इक्वेशंस हमें मिलेंगी और जो भी इक्वेशंस मिलेंगी उनके बारे में कहा है टू वेरिएबल्स में होंगी। जैसे इस वाले इक्वेशन में हमारे पास सिर्फ एक्स वेरिएबल है, लेकिन जो भी चैप्टर में हमें मिलेंगी चैप्टर नंबर 3 में, उनमें हमारे दो वेरिएबल्स होंगे। एग्जाम्पल के लिए आपको दे देता हूं एक इक्वेशन, जैसे यहां पर हो जाएगा हमारा टू एक्स प्लस में थ्री वाई, उसके बाद प्लस में वन इक्वल्स टू में जीरो। जो हमारी ऊपर वाली ये इक्वेशन है इसमें अकेला एक्स वेरिएबल है और जो यहां पर मैंने इक्वेशन लिखी है इसमें हमारे पास एक्स और वाई यानी कि दो वेरिएबल्स हैं। तो लीनियर इक्वेशन होगी, पेयर में होगी यानी कि दो इक्वेशन इकट्ठी मिलेंगी और दो वेरिएबल में होंगी यानी कि उसमें एक्स और वाई इस तरह से दो वेरिएबल्स गिवन होंगे। बिल्कुल सिंपल वे में हमने इसके नेम को डिकोड अभी किया है। अब आते हैं जो भी pair of linear equation in two variables है इनकी स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होती है। तो स्टैंडर्ड फॉर्म यहां पर हमें दी गई है ए वन एक्स प्लस में बी वन वाई प्लस में सी वन इक्वल्स टू में zero, A two x plus में बी टू वाई प्लस में सी टू इक्वल्स टू में जीरो। जो भी हमारी pair of linear equation in two variables होंगी उनकी इस तरह से स्टैंडर्ड फॉर्म होगी, जहां पर ए वन, बी वन और सी वन ये हमारे कोफिशिएंट्स होंगे, ए टू, बी टू और सी टू ये भी हमारे कोफिशिएंट्स होंगे। फर्स्ट वाली इक्वेशन में ए वन, बी वन और सी वन कोफिशिएंट हैं और सेकंड वाली इक्वेशन में ए टू, बी टू और सी टू कोफिशिएंट होंगे। फर्स्ट वाली इक्वेशन में एक्स और वाई आप यहाँ पर देख सकते हो, ये हमारे वेरिएबल्स होंगे और सेकंड वाई में भी, सेकंड वाली इक्वेशन में भी एक्स और वाई हमारे वेरिएबल होंगे। अब जो भी हमें प्रॉब्लम दी होगी चैप्टर नंबर थ्री की एक्सरसाइज में, क्वेश्चंस में, उनमें किस तरह से हमें इक्वेशन मिलेगी ये ध्यान रखना है। हमेशा दो इक्वेशन मिलेंगी। जैसे एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर मैं लिख देता हूँ टू एक्स प्लस में थ्री वाई, उसके बाद प्लस में टू इक्वल्स टू में जीरो। इसी तरह से यहाँ पर आ जाएगा हमारा फाइव एक्स प्लस में आ जाएगा यहाँ पर सेवन वाई, उसके बाद प्लस में एट इक्वल्स टू में जीरो। यहाँ पर हमारे पास दो इक्वेशंस का पेयर मिल गया है, दोनों हमारे लीनियर इक्वेशंस हैं और दोनों में एक्स और वाई वेरिएबल्स दिए गए हैं, यानी कि ये दोनों इक्वेशंस टू वेरिएबल्स में हैं। तो जो भी स्टैंडर्ड फॉर्म होती है pair of linear equation in two variables की, उसका यहां पर मैंने आपको एग्जांपल भी दे दिया है। अब यहां पर समझना पड़ेगा, जो भी हमारा एक्स का यहां पर कोफिशिएंट है उसे हम क्या कहेंगे, ए वन कहेंगे। ये हमारा गाइज ए वन हो जाएगा। उसके बाद ये हमारा y का जो भी कोफिशिएंट है ये हमारा बी वन हो जाएगा और ऊपर वाली इक्वेशन में जो भी कांस्टेंट टर्म है यानी कि ये वाला टू है, ये हमारा सी वन हो जाएगा। इसके बाद जो नीचे वाली इक्वेशन है इसमें भी हमें देखना होगा x का जो भी कोफिशिएंट है वो क्या हो जाएगा हमारा, ये वाला फाइव हो जाएगा हमारा गाइज ए टू, ये वाला सेवन हो जाएगा हमारा बी टू और ये वाला एट सेकंड वाली इक्वेशन की कांस्टेंट टर्म है तो ये हो जाएगा हमारा सी टू। इस तरह से हमें इक्वेशंस को समझना पड़ेगा। अब जो भी हमारी pair of linear equation in two variables है उसकी स्टैंडर्ड फॉर्म के साथ हमने एग्जाम्पल से भी उसको समझ लिया है। अब बारी आ जाती है कि जो भी pair of linear equation in two variables होगा उसको सोल्व किस किस तरह से किया जा सकता है, कौन कौन से मेथड हैं। तो यहां पर दिया है solution of pair of linear equation in two variables है। टोटल तीन मेथड हैं सोल्व करने के। पहला है ग्राफिकल मेथड, दूसरा है सब्स्टिट्यूशन मेथड और तीसरा है एलिमिनेशन मेथड। ये तीनों के तीनों मेथड काफी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि जो भी इक्वेशंस हमें दी होंगी क्वेश्चन में, जो भी इक्वेशंस हमें मिलेंगी उनके साथ ये भी लिखा होता है कि इसको ग्राफिकल या फिर सब्स्टिट्यूशन या फिर एलिमिनेशन मेथड से सोल्व करना है। तो तीनों के तीनों मेथड आपको आने चाहिए। अब एक एक करके इन तीनों मेथड्स को डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले बात करेंगे नेक्स्ट पेज पर ग्राफिकल मेथड की, किस तरह से pair of linear equation in two variables जो हमें दी होंगी उनको ग्राफिकल मेथड से कैसे सोल्व किया जाएगा और क्या-क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। शुरू करेंगे ग्राफिकल मेथड को समझना अगले पेज से। ग्राफिकल मेथड को समझने से पहले, शुरू करने से पहले ये देख लेते हैं कि इस चैप्टर नंबर थ्री से एग्जाम्स में किस किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। उसके लिए हमारे पास है ओसवाल गुरुकुल की ये book CBSE last ten year solve papers. पिछले दस साल में जो भी एग्जाम्स हुए हैं उनके क्वेश्चन पेपर वो भी सोल्व इस बुक में दिए गए हैं। इसके पेज नंबर 275 पर इस क्वेश्चन नंबर सेवन को आप देख सकते हो, ये इसी चैप्टर नंबर थ्री से है। तो जो भी हमारी ये बुक है ये ना सिर्फ मैथ के लिए है, इसमें इंग्लिश के भी आपको क्वेश्चन पेपर दिए गए हैं पिछले दस साल के, मैथ के भी दिए गए हैं, साइंस के भी दिए गए हैं और सोशल साइंस के भी दिए गए हैं। सारे के सारे सोल्व क्वेश्चन पेपर्स आपको दिए गए हैं। तो अगर आप एग्जाम की प्रैक्टिस करना चाहते हो, एग्जाम्स की प्रिपेयर कर रहे हो, बेटर तरीके से प्रिपेयर करना चाहते हो, तो ये बुक आपके लिए ही बनी है। इसको परचेज करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं या फिर डायरेक्ट Amazon से परचेज कर सकते हो। सर्च कर लो Amazon पर Oswal Gurukul CBSE last ten year solve papers, purchase करो और जो भी अपने एग्जाम की परफॉर्मेंस है उसको इंप्रूव करो। अब आ जाते हैं ग्राफिकल मेथड को समझते हैं नेक्स्ट पेज से। ग्राफिकल मेथड को हमें समझना है। ग्राफिकल मेथड को समझने के लिए जो भी हमारी pair of linear equations in two variables हैं उनकी स्टैंडर्ड फॉर्म हमें पता है, पीछे वाले पेज पर समझ ली है, जो कुछ इस तरह से होती है, a one x plus b one y plus c one equals to में zero, a two x plus b two y plus c two equals to में जीरो। ये स्टैंडर्ड फॉर्म होती है। अब इस स्टैंडर्ड फॉर्म की हमें जरूरत है, किस तरह से इस स्टैंडर्ड फॉर्म का हमें यूज करना है यहां पर हमें समझना होगा। जो भी ग्राफिकल मेथड में हम pair of linear equation in two variables, यानी कि जो भी दो इक्वेशन हमें दी होंगी उनको जब ग्राफ पर ड्रॉ करेंगे तो हमें पता चलेगा कि लाइन से किस तरह से आती हैं दोनों इक्वेशंस की। लेकिन बिना ड्रॉ किए भी हम ये पता लगा सकते हैं कि जो भी इक्वेशंस की लाइन है वो इंटरसेक्टिंग है, पैरेलल है या फिर कोइंसिडेंट हैं। कैसे पता लगाएंगे? रेशियोज को कंपेयर करके। ध्यान से समझना, यहां पर जो मैं आपको कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करूंगा, यहां पर देखो x के यहां पर जो भी कोफिशिएंट a1 और a2 है इनको हमें ऊपर नीचे रख लेना है, यानी कि फ्रैक्शन बना लेना है इनसे, ठीक है। a1 अपॉन में a2 हमने कर दिया, उसके बाद जो भी y के यहां पर कोफिशिएंट b1 और b2 है इनका भी फ्रैक्शन बना लो। a1 अपॉन में a2 और b1 अपॉन b2 अगर एक दूसरे के इक्वल नहीं दिए गए हैं ना, इस वाली कंडीशन में a1 upon a2 equal नहीं है b1 अपॉन b2 के, तो जो भी ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन बनेगी, यानी कि ग्राफ बनाएंगे जब हम इक्वेशंस का, तो उसमें इंटरसेक्टिंग लाइंस आएंगी, जो लाइंस हैं वो एक दूसरे को कट करेंगी। मान लो फर्स्ट इक्वेशन की लाइन कुछ इस तरह से दी गई है, तो सेकंड इक्वेशन की लाइन इस वाली लाइन को कट करेगी किसी एक पॉइंट पर, और अगर किसी एक पॉइंट पर ये कट करती है लाइन, जहां पर भी एक दूसरे को कट करती है वही उन इक्वेशंस का सॉल्यूशन होता है। एक ही पॉइंट पर ये कट करेंगी तो वन सॉल्यूशन होगा इस वाली कंडीशन के लिए, इंटरसेक्टिंग लाइंस के लिए। अगर हमें कोई इक्वेशंस दी गई हैं, जो भी पेयर है इक्वेशंस का वो दिया गया है, तो हम उनके जो भी कोफिशिएंट्स हैं उनके रेशियोज को कंपेयर करके ये पता लगा सकते हैं कि वो लाइंस किस तरह की होंगी। अगर ये वाली कंडीशन मिल जाती है तो इंटरसेक्टिंग लाइंस वो हो जाएंगी और उनका सिर्फ एक ही सॉल्यूशन होगा, यूनिक सॉल्यूशन होगा जिस भी पॉइंट पर वो एक दूसरे को कट करेंगी। एग्जाम्पल भी आपको दूंगा, जब समझ, जब एग्जाम्पल लेंगे यहां पर तो आपको और अच्छे से ये क्लियर हो जाएगा। अब सेकंड वाली कंडीशन पर आ जाओ, जो भी हमारा ए वन ए टू है वो आ गया, बी वन बी टू है वो आ गया, और जो हमारी कांस्टेंट टर्म है दोनों इक्वेशंस में सी वन अपॉन में सी टू ये भी आ गया। अगर A one upon A two, B one upon B two और C one upon C two ये तीनों रेशियो एक दूसरे के इक्वल अगर आ जाएं, ये तीनों फ्रैक्शन अगर एक दूसरे के इक्वल आ जाएं, तो जो लाइंस है ना, जो भी हमारी pair of linear equation in two variables है, दोनों इक्वेशन की लाइन है वो किस तरह की आएगी, कोइंसिडेंट लाइन है। यानी कि मान लो फर्स्ट इक्वेशन की लाइन हमारी कुछ इस तरह से दी गई है, तो जो सेकंड इक्वेशन की लाइन है वो बिल्कुल इसी के ऊपर आएगी, बिल्कुल ऊपर इसको कवर कर लेगी कोइंसिडेंट लाइन, यानी कि लाइन के ऊपर लाइन आ जाएगी। अगर कोइंसिडेंट लाइन है, यानी कि जो भी दो लाइंस हैं वो एक दूसरे को हर एक पॉइंट पर मिलती हैं, हर एक पॉइंट पर वो एक दूसरे को टच करती हैं, तो इस कंडीशन में जो सॉल्यूशन है वो कितने हो जाएंगे, many solution, infinite many solution, यानी कि अनगिनत सॉल्यूशन होंगे इस वाली कंडीशन के लिए। आपको कंडीशन ये ध्यान रखनी है, काफी इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड एग्जाम्स में क्वेश्चंस आते हैं। अब थर्ड वाली कंडीशन पर आ जाओ, A one upon A two equal है B one upon B two और इक्वल नहीं है ये C one upon C two के। फर्स्ट कंडीशन जो है वो ये है इस वाले पार्ट में कि A one A two equal होना चाहिए B one by B two के, लेकिन इक्वल नहीं होना चाहिए C one upon C two के। अगर ये वाली कंडीशन आ जाए तो जो लाइंस है ना वो पैरेलल्स होंगी दोनों इक्वेशंस की। यानी कि इस तरह से समझो, मान लो फर्स्ट इक्वेशन की ये वाली लाइन आ गई है ग्राफ पर, तो सेकंड वाली क्या होगी, इसी के पैरेलल होगी। जो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस है वो कांस्टेंट रहेगा, ना तो ये लाइन एक दूसरे के पास आएंगी ना ही बिल्कुल दूरी बनाएंगी, एकदम समांतर ये चलती रहेंगी, बराबर हमेशा रहेंगी, पैरेलल रहेंगी। अब अगर पैरेलल लाइन से हैं तो कोई भी सॉल्यूशन नहीं होगा, क्योंकि सॉल्यूशन कहां पर होता है, जब लाइन किसी ना किसी पॉइंट पर एक दूसरे को टच करें, मीट करें। जैसे यहां पर एक सॉल्यूशन है क्योंकि एक पॉइंट पर टच करती हैं, कोइंसिडेंट में हर एक पॉइंट पर वो टच करती हैं, तो मैनी सॉल्यूशन हो गए। अब पैरेलल लाइंस वाली कंडीशन में तो वो एक दूसरे को कहीं पर भी टच करती ही नहीं है, तो इस वाली कंडीशन में जो थर्ड वाला हमारा ये पॉइंट है, इस वाली कंडीशन में कोई भी सॉल्यूशन नहीं होगा। बिल्कुल सिंपल सिंपल तीन पॉइंट मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए हैं। अब इसको एक्सप्लेन कर देता हूं एग्जाम्पल से। यहां पर हमारे पास एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल से हम ये देखेंगे कि ये वाली जो pair of linear equation in two variables हमें दिए गए हैं इसमें किस तरह की लाइंस होंगी। तो हमें सबसे पहले क्या करना है, a one by A two equal है b one by B two के इक्वल है या नहीं, ये हमें चेक करना है। तो यहां पर देखो जो भी हमारा ये x है इसका कोफिशिएंट, इसका जो भी नंबर पार्ट है कुछ भी नहीं है तो वन होता है, तो यहां पर हमने अपनी तरफ से वन लिख लिया। उसके डिनोमिनेटर में हमें क्या लिखना है, ए टू। तो ए टू क्या होगा, नीचे जो x दिया गया है उसका मल्टीपल, उसका कोफिशिएंट जो कि यहां पर है टू, तो यहां पर आ गया हमारा टू। इसके बाद इक्वल्स का साइन लगा लेते हैं और यहां पर हमारा थ्री है, नीचे हमारा माइनस थ्री है, तो यहां पर आ गया थ्री, नीचे आ गया माइनस में थ्री। आप देख सकते हो यहां पर वन बाई टू आया है, यहां पर थ्री अपॉन में माइनस थ्री आया है। ये वाला फ्रैक्शन और ये वाला फ्रैक्शन एक दूसरे के इक्वल नहीं है, तो बीच में जो साइन लगा है उसे कट कर देंगे। अब यहां पर कंडीशन हमारी क्या हो गई है कि a one upon A two equal नहीं है b one by B two के, ये वाला और ये वाला फ्रैक्शन एक दूसरे के लिए इक्वल, एक दूसरे के इक्वल नहीं है। तो जब भी हम इसका ग्राफ बनाएंगे ना, वहां पर इंटरसेक्टिंग लाइंस आएंगी, कुछ इस तरह की लाइंस आएंगी और इन दोनों इक्वेशंस का, पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन का सिर्फ एक ही सॉल्यूशन है। इसको वेरीफाई भी कर देते हैं, बिल्कुल सिंपल है। अब हम इसका सॉल्यूशन यानी कि ग्राफ किस तरह से बनाना है उसके लिए आपको इस तरह से दो बॉक्सेस बनाने हैं, ठीक है। दो बॉक्सेस आपको ध्यान से बना लेने हैं। यहां पर हम करेंगे ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, जो भी हमारे एग्जाम्पल में हमें pair of linear equation in two variables given है। इस वाले में आ जाएगा हमारा x, इस वाले में आ जाएगा y। ये होगी हमारी गाइस फर्स्ट इक्वेशन, ये होगी हमारी सेकंड इक्वेशन। ये हमारा जो बॉक्स है ये फर्स्ट इक्वेशन के लिए है। इसी तरह का एक बॉक्स यहां पर भी बना लेंगे जो होगा हमारा सेकंड वाली इक्वेशन के लिए। ये हमारी सेकंड इक्वेशन के लिए बॉक्स है। अब इसमें भी हमें x और y ही लिखना है। यहां पर x लिख लेते हैं, यहां पर y लिख लेते हैं। अब जो भी मैं वर्क करूंगा ना वो रफली हम एक साइड में कर सकते हैं। जैसे फर्स्ट वाली इक्वेशन है हमारी x plus में थ्री वाई इक्वल्स टू में सिक्स, एक साइड में यहां पर मैं लिख लेता हूं x plus में थ्री वाई इक्वल्स टू में सिक्स है। इसमें क्या करता हूं मैं, सबसे पहले y को मैं जीरो मान लेता हूं, ठीक है। ये फर्स्ट इक्वेशन के लिए हमारा बॉक्स है। y की जगह पर अगर मैं जीरो पुट करूंगा तो x की वैल्यू क्या मिलेगी। ग्राफ बनाना आपको आता होगा, क्लास 9th में भी इस तरह के ग्राफ हमने ड्रॉ किए हैं। तो y की जगह पर मैं जीरो पुट करता हूं इस वाली इक्वेशन में, x हमारा एज it is आएगा, प्लस का साइन लगा देंगे, थ्री एज it is आएगा, y की जगह पर हम जीरो पुट करेंगे, उसके बाद इक्वल्स टू में सिक्स हमारा एज it is आ जाएगा। अब x की वैल्यू क्या आएगी, x एज it is आएगा, थ्री को यहां पर जीरो में मल्टीप्लाई कर देंगे, किसी भी वैल्यू को जीरो में मल्टीप्लाई करते हैं तो वो जीरो के इक्वल हो जाती है। तो यहां पर जो भी हमारी ये वैल्यू है थ्री को जीरो में मल्टीप्लाई करने पर ये हो जाएगा हमारा जीरो इक्वल्स टू में सिक्स है।
जो भी x है उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो अगर x में ऐड करेंगे तो x ही रहेगा, इक्वल्स टू में जो भी हमारा सिक्स है वो एज it is आ जाएगा। अगर y की जगह पर मैंने जीरो पुट किया है तो x की वैल्यू मुझे मिलती है सिक्स। बिल्कुल इसी तरह से एक बार x को जीरो करके देख लेते हैं, ठीक है। यहां पर मैंने लिखा x की जगह पर मैंने पुट करना है अब की बार जीरो। x की जगह पर अगर मैं जीरो पुट करता हूं तो यहां पर प्लस का three y as it is आएगा, इक्वल्स टू में सिक्स आ जाएगा। जीरो प्लस में थ्री वाई करेंगे, थ्री वाई में जीरो ऐड करेंगे यानी कि कुछ भी ऐड नहीं कर रहे हैं तो थ्री वाई हमारा एज it is रहेगा, इक्वल्स टू में सिक्स हो जाएगा। हमें y की वैल्यू फाइंड करनी है तो y इक्वल्स टू में जो भी सिक्स है वो एज it is रहेगा। थ्री हमारा कैसे है, मल्टीप्लाई में है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा डिवाइड में। थ्री से यहां पर सिक्स को कैंसिल कर देंगे, टू टाइम्स पर y की वैल्यू हमें मिल जाएगी टू। तो अगर x की जगह पर मैंने जीरो रखा तो y की वैल्यू मुझे टू मिलती है। जैसे हमने फर्स्ट वाली इक्वेशन के लिए इस बॉक्स में दो सॉल्यूशन फाइंड किए हैं, इसी तरह से सेकंड वाली इक्वेशन के लिए भी दो सॉल्यूशन फाइंड कर लेंगे। रफली एक साइड में आप ये कर सकते हैं। सेकंड वाली इक्वेशन को यहां पर लिख लेते हैं। सेकंड वाली इक्वेशन हमारी है टू एक्स माइनस में थ्री वाई इक्वल्स टू में ट्वेल्व। अब यहां पर मैं क्या करता हूं, सबसे पहले y की जगह पर जीरो रख लेता हूं, ठीक है। y की जगह पर मैंने जीरो रखा, अगर y की जगह पर जीरो रखा है तो x की वैल्यू क्या होगी, यहां पर आ जाएगा गाइस हमारा टू एक्स माइनस में थ्री वाई की जगह पर आ गया जीरो इक्वल्स टू में यहां पर आ जाएगा ट्वेल्व। अब यहां पर देखना है हमें, देखो टू एक्स हमारा एज it is आ जाएगा, टू एक्स के बाद जो माइनस का थ्री इंटू में जीरो है इसको अगर जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा जीरो इक्वल्स टू में ट्वेल्व हमारा एज it is है। टू एक्स में से जीरो को माइनस करेंगे तो ये हमारा टू एक्स ही रहेगा, इक्वल्स टू में ट्वेल्व हमारा एज it is. हमें एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है तो एक्स इक्वल्स टू में ट्वेल्व, एक्स के साथ में जो भी हमारा ये टू मल्टीप्लाई है दूसरी तरफ जाके हो जाएगा ये डिवाइड में टू से ट्वेल्व को कैंसिल करेंगे सिक्स टाइम्स पर। अगर हम y की जगह पर जीरो रखते हैं सेकंड इक्वेशन में तो x की वैल्यू हमें क्या मिल जाती है, सिक्स मिल जाती है, यहां पर लिख लेते हैं। इसके बाद इसी तरह से x की जगह पर अब की बार जीरो रख लेते हैं, यहां पर जो भी हमारा x है इसकी जगह पर हम जीरो रखेंगे तो y की वैल्यू क्या मिलेगी, देखो यहां पर टू हमारा एज it is आएगा, x की जगह पर जीरो माइनस का थ्री वाई इक्वल्स टू में ट्वेल्व, टू में जीरो मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा जीरो, लिखने की जरूरत नहीं है अगर जीरो हो गया तो। उसके बाद बचा हुआ क्या है, माइनस में थ्री वाई इक्वल्स टू में आ जाएगा ट्वेल्व, हमें y की वैल्यू फाइंड करनी है तो y इक्वल्स टू में आ जाएगा ट्वेल्व, माइनस थ्री वाई के साथ कैसे है, मल्टीप्लाई में है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा डिवाइड में माइनस का थ्री, थ्री के टेबल में ट्वेल्व आता है फोर टाइम्स पर, ये वाला माइनस का साइन लगा हुआ है, ये एज it is यहां पर लग जाएगा इस फोर के साथ। सो y की वैल्यू क्या मिलेगी हमें, माइनस का फोर। यहां पर जो भी हमने ये दो सॉल्यूशन फाइंड किए हैं, ये फर्स्ट वाली इक्वेशन के लिए, ये सेकंड वाली इक्वेशन के लिए, अब इन सॉल्यूशंस से हम ग्राफ ड्रॉ करते हैं और हमें ये देखना है हमने क्या फाइंड किया था, इस तरह की कंडीशन हमें मिली थी, यानी कि लाइंस कैसी हैं, एक दूसरे को कट करने वाली इंटरसेक्टिंग लाइंस हमें मिलती हैं जब हमने इन इक्वेशंस के रेशियो को कंपेयर किया था। तो ग्राफ ड्रॉ करके ये चेक कर लेते हैं क्या सच में हमें इंटरसेक्टिंग लाइंस मिलती हैं या नहीं। ग्राफ ड्रॉ करने के लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। पीछे वाले पेज पर जो भी हमने कोऑर्डिनेट्स फाइंड किए थे इक्वेशंस को सोल्व करके, इन दोनों इक्वेशंस के जो भी कोऑर्डिनेट्स हैं इनको अब ग्राफ पर शो करते हैं। सबसे पहले यहां पर देखो x six है, y zero है, यानी कि सिक्स जीरो हमें करना है। तो x की वैल्यू सिक्स कहां पर होगी, ये हमारी x axis है, ये हमारी y axis है, तो यहां पर है ये x six और y की वैल्यू जीरो कहां पर होती है, हमें सिक्स जीरो करना है, तो सिक्स जीरो यही वाला पॉइंट होगा। जो भी हमारा पॉइंट है इसको एक रेड डॉट से यहां पर शो कर देते हैं, ये वाला पॉइंट हो जाएगा हमारा गाइज सिक्स जीरो लिख भी देते हैं, यहां पर होगा एक्स सिक्स और वाई जीरो, इस तरह से ब्रैकेट में लिख देना है। इसके बाद नेक्स्ट क्या है, जीरो टू, एक्स जीरो है वाई टू है, तो एक्स जीरो तो यहीं पर हो गया। उसके बाद वाई टू कहां पर होगा, ये वाला पॉइंट हो गया, यानी कि ये वाला हमारा कोऑर्डिनेट हो जाएगा। इसको भी यहां पर इस तरह से पॉइंट लगा करके इसके जो भी कोऑर्डिनेट्स हैं जीरो एक्स है और वाई हमारा टू है, वो यहां पर लिख देने हैं। फर्स्ट वाली जो भी हमारी इक्वेशन है उसके दोनों पॉइंट्स हमने यहाँ पर बना दिए हैं, रेड पॉइंट आपको दिख रहे होंगे। इसके बाद यहाँ पर है सेकंड वाली इक्वेशन। सेकंड वाली इक्वेशन में एक्स सिक्स वाई जीरो यानी कि सिक्स जीरो हमें कोऑर्डिनेट करना है, तो सिक्स जीरो तो हमारा ये रहा, तो जो ये वाला पॉइंट होगा हमारा सेकंड वाली इक्वेशन के लिए सिक्स जीरो, यही सेम पॉइंट हो जाएगा, इसके ऊपर दोबारा से ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है, हमारा ये वाला पॉइंट हो गया। अब इसके बाद जीरो माइनस फोर, तो x यहां पर होगा जीरो और y minus four होना चाहिए, तो y minus four यहां पर होगा, ये वाला हमारा पॉइंट हो जाएगा। जो भी हमारे पॉइंट है ना, जो भी हमारा ये वाला पॉइंट है और ये वाला पॉइंट है, स्केल रखेंगे, इनको अलाइन करेंगे और एक सीधी लाइन इस तरह से ड्रॉ कर देंगे। बिल्कुल इसी तरह से जो हमारा ये वाला पॉइंट है यहाँ पर और यहाँ पर, इन दोनों पॉइंट्स को अलाइन करेंगे और एक सीधी लाइन इस तरह से ड्रॉ कर देंगे। आप देख सकते हो जो भी लाइंस है हमारी फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन की, दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती हैं। कौन से वाले पॉइंट पर इंटरसेक्ट करती हैं वही इक्वेशन का सॉल्यूशन होगा। इस वाले पॉइंट पर एक दूसरे को कट कर रही हैं, यानी कि यही होगा सॉल्यूशन। इस वाले पॉइंट पर देखो x की वैल्यू सिक्स है, y की वैल्यू जीरो है, यानी कि दोनों हमारी जो भी इक्वेशंस हैं उनके लिए x इक्वल्स टू में हो जाएगा सिक्स और y इक्वल्स टू में हो जाएगा जीरो। इस तरह से सॉल्यूशन फाइंड किया जाता है ग्राफिकली। x की वैल्यू हमारी सिक्स आ गई, y की वैल्यू हमारी जीरो आ जाती है। जो भी वेरिएबल्स थे उनकी वैल्यू हमने फाइंड कर ली है यहाँ पर फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन के लिए। जो भी लाइंस है ना उनको अच्छी तरह से ड्रॉ कर दोगे, जहां पर भी कट करेगा वहीं पर हमारी x और y की वैल्यू मिल जाएगी। ग्राफिकल जो मेथड था वो हमने कंप्लीट कर लिया है एग्जाम्पल के साथ। अब इसे जो नेक्स्ट मेथड है उसके लिए मूव करते हैं गाइज नेक्स्ट पेज पर। पीछे वाले पेजेस पर जो भी एग्जाम्पल में हमें इक्वेशंस का पेयर दिया गया था उसको ग्राफिकल मेथड से हमने सोल्व करना सीख लिया है। ग्राफिकल मेथड किस तरह से वर्क करता है, कौन-कौन से पॉइंट ध्यान में रखने हैं, सारी चीजें हमने समझ ली। अब मान लो क्वेश्चन में हमें ये बोल दिया गया है कि ये इक्वेशंस का पेयर दिया गया है, इस इक्वेशन के पेयर को हमें सब्सटीट्यूशन मेथड से सोल्व करना है, तो हमें सब्सटीट्यूशन मेथड से सोल्व करना पड़ेगा। अगर ग्राफिकल मेथड से सोल्व करेंगे तो एग्जाम में मार्क्स नहीं मिलेंगे। तो सेकंड जो मेथड है pair of linear equation in two variables को सोल्व करने का सब्सटीट्यूशन मेथड, इसको समझते हैं इस वाले पेज पर। जो पीछे वाले पेजेस पर एग्जाम्पल लिया था वही दो इक्वेशंस हमारी यहां पर हैं। ऊपर वाली हो जाएगी हमारी फर्स्ट इक्वेशन, नीचे वाली हो जाएगी हमारी सेकंड इक्वेशन है। सब्सटीट्यूशन मेथड में किसी भी एक इक्वेशन से वेरिएबल की वैल्यू को फाइंड करके दूसरी वाली इक्वेशन में वेरिएबल की जगह पर पुट कर दिया जाता है, तो उसे सब्सटीट्यूशन मेथड कहा जाता है और जो भी वेरिएबल्स हैं उसकी वैल्यू हमें मिल जाती है। अब ये वर्क कैसे करता है, कोई भी हमारी एक इक्वेशन हमें उठा लेनी है, चाहे फर्स्ट इक्वेशन उठा लो चाहे सेकंड इक्वेशन उठा लो। चलो फर्स्ट इक्वेशन से इसको सोल्व करते हैं। तो यहां पर मैं लिखता हूं फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट। फर्स्ट वाली इक्वेशन से हम इसको सोल्व करेंगे। फर्स्ट वाली इक्वेशन को यहां पर लिख लेते हैं जो कि है हमारी x plus में थ्री वाई इक्वल्स टू में सिक्स है। अब इस इक्वेशन में हमें ध्यान क्या देना है, जो भी हमारी ये इक्वेशन है ना, इसमें हम एक वेरिएबल की वैल्यू फाइंड कर लेंगे, या तो x की फाइंड कर लें या फिर y की फाइंड कर लें, कोई भी एक फाइंड कर लो अपनी तरफ से। मैं x की कर लेता हूं। X variable की वैल्यू को फाइंड करने का मतलब होगा कि x तो यहां पर रहेगा, x के अलावा जो कुछ भी इस साइड में है सब कुछ दूसरी तरफ भेज दो। दूसरी तरफ पहले से हमारे पास सिक्स है, उसके बाद थ्री वाई यहां पर प्लस का है, दूसरी तरफ इसको शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का थ्री वाई। ये हो गई हमारी गाइस थर्ड इक्वेशन। थर्ड वाली इक्वेशन में हमारे पास मिला क्या है, हमें x की वैल्यू हमें मिली है। x किसके इक्वल है, सिक्स माइनस में थ्री वाई के। जो भी ये x की वैल्यू है, इस x की वैल्यू को सेकंड वाली इक्वेशन में x की जगह पर सब्सटीट्यूट कर देंगे, इसीलिए इस मेथड का नाम रखा गया है सब्सटीट्यूशन मेथड। तो यहां पर लिखूंगा substitute the value of x in a second equation. जो भी हमारी ये x की वैल्यू है, इस वैल्यू को सेकंड इक्वेशन में हम x की जगह पर सब्सटीट्यूट कर देंगे, बदल देंगे। तो जो भी सेकंड इक्वेशन है उसको एज it is यहां पर लिख लेते हैं। टू एक्स माइनस में थ्री वाई इक्वल्स टू में आ जाएगा हमारा ट्वेल्व। सेकंड इक्वेशन अभी हमने यहां पर एज it is लिखी है, इसमें ये रहा x, इस x की जगह पर ये वाली वैल्यू रख देंगे, जो भी x की वैल्यू है सिक्स माइनस में थ्री वाई। तो टू हमारा एज it is, x की जगह पर हमें इसकी वैल्यू ये रखनी है जो कि है सिक्स माइनस में थ्री वाई, उसके बाद ब्रैकेट क्लोज करके x की जगह पर हमने ये रख दिया। उसके बाद जो भी ये वैल्यूज हैं एज it is आ जाएंगी, माइनस में थ्री वाई इक्वल्स टू में ट्वेल्व। अब इसको सोल्व कर लेना है। सबसे पहले ब्रैकेट को सोल्व करेंगे। ब्रैकेट को सोल्व करने के लिए ये वाला टू सिक्स में भी मल्टीप्लाई होगा और थ्री वाई में भी मल्टीप्लाई होगा। टू को सिक्स में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा टू सिक्स ट्वेल्व, उसके बाद माइनस का साइन एज it is, to को थ्री वाई में मल्टीप्लाई करेंगे टू थ्री जा सिक्स हो जाएगा और वाई हमारा एज it is, उसके बाद माइनस का थ्री वाई आ जाएगा और इक्वल्स टू में आ जाएगा ट्वेल्व। आगे इसको सोल्व करेंगे तो जो भी y वाली टर्म्स है उनको हमें कैलकुलेट करना है। यहां पर माइनस सिक्स वाई है, माइनस थ्री वाई है, दोनों माइनस वाली वैल्यूज हैं। माइनस वाली वैल्यूज हैं तो साइन माइनस का ही रहेगा, लेकिन दोनों ऐड हो जाएंगी। सिक्स वाई और थ्री वाई ये हो जाएगा हमारा guys nine y equals to में हमारा ट्वेल्व एज it is. ये वाला ट्वेल्व अभी भी हमने नहीं लिखा है। इस वाले ट्वेल्व को यहां पर ये वाला ट्वेल्व कैसा है, प्लस का है, दूसरी तरफ शिफ्ट कर देंगे तो ये हो जाएगा ट्वेल्व माइनस का। अब यहां पर इसको आगे सोल्व करेंगे तो y हमारा, चलो आगे यहां पर सोल्व कर लेते हैं, काफी जगह है हमारे पास पेज पर। तो y की वैल्यू हमें फाइंड करनी है तो y हमारा एज it is आएगा, इक्वल्स का साइन लगा लेंगे। इक्वल्स में हमारे पास 12 माइनस ट्वेल्व है, 12 में से 12 ही चले जाते हैं, गायब हो जाते हैं, तो हमारे पास जीरो आएगा। उसके बाद y के साथ में यहां पर माइनस का नाइन है, माइनस का नाइन है, कैसे है y के साथ, ये मल्टीप्लाई में है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा ये डिवाइड में माइनस का नाइन है। अब y की वैल्यू क्या मिलेगी हमें, जीरो अपॉन में माइनस नाइन है, तो ये जीरो के इक्वल ही होता है। Y की वैल्यू तो हमें यहां पर जीरो मिल जाती है, एक वेरिएबल की वैल्यू हमें मिल गई, दूसरे वेरिएबल की वैल्यू फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, जो भी y की वैल्यू हमें मिली है उसको थर्ड वाले इक्वेशन में पुट कर देंगे। तो यहां पर मैं लिखता हूं put y equals to zero in equation third. जो भी y की वैल्यू हमें मिली है उसको थर्ड वाले इक्वेशन में पुट कर देंगे। तो थर्ड वाले इक्वेशन को यहां पर एज it is लिखता हूं, जो कि हमारी है x equals to में सिक्स माइनस में थ्री वाई। x यहां पर एज it is आएगा, इक्वल्स टू में सिक्स आ जाएगा, माइनस का साइन एज it is three भी आ जाएगा। उसके बाद y की जगह पर क्या होगा, y की वैल्यू हमें जीरो मिली है तो इस वाले y की जगह पर भी हमें जीरो रख देंगे, इतना ही सिंपल है। जीरो रखा, अब इसे कैलकुलेट कर लेंगे, x as it is equals to में सिक्स आ जाएगा, माइनस का साइन लगाएंगे, थ्री को जीरो में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा जीरो। अब जो भी हमारा x है उसकी वैल्यू क्या होगी, x equals to में सिक्स में से जीरो को माइनस करेंगे तो x की वैल्यू हमें मिल जाएगी सिक्स। जो भी हमें पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस दिया गया था, यहां पर हमें y की वैल्यू मिल जाती है और यहां पर हमें नेक्स्ट यहां पर हमें x की वैल्यू मिल जाती है। किस तरह से सब्स्टिट्यूशन मेथड वर्क करता है एग्जाम्पल के साथ मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। बिल फिर से बता देता हूं, कोई भी एक इक्वेशन उठाएंगे, उसमें से वेरिएबल की वैल्यू फाइंड करेंगे, जैसे यहां पर हमने x की फाइंड की है, उसके बाद जो भी वैल्यू मिली है उससे दूसरी वाली इक्वेशन में यानी कि सेकंड वाली इक्वेशन में x के जगह पर वही x की वैल्यू पुट कर देंगे और सोल्व कर लेंगे। तो जो भी वेरिएबल्स हमारे x और y हैं उनकी इजीली वैल्यू फाइंड की जा सकती है। सब्सटीट्यूशन मेथड से पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन को इस तरह से सोल्व किया जा सकता है। सब्सटीट्यूशन मेथड हो जाता है कंप्लीट। अब इसे नेक्स्ट जो मेथड है ना, इन्हीं दोनों इक्वेशंस को एक नया मेथड है जिसे कहते हैं एलिमिनेशन मेथड। थर्ड वाला मेथड, उससे भी सोल्व करके आपको बता देता हूं एलिमिनेशन मेथड क्या होता है, इसको समझते हैं नेक्स्ट पेज पर। Pair of linear equation in two variables को सोल्व करने का लास्ट मेथड है गाइज एलिमिनेशन मेथड। एलिमिनेशन मेथड में जो भी हमें pair of linear equation in two variables दिए गए हैं, इनमें से हमें किसी भी एक वेरिएबल को कट करना होगा, एलिमिनेट करना होगा, भगाना होगा। किस तरह से किया जाता है ये, इसके लिए हमें थोड़ा से दिमाग के घोड़े भी दौड़ाने होंगे। अब एग्जाम्पल में हमारे पास वही दो इक्वेशन है जिसको हमने ग्राफिकल मेथड से भी सोल्व किया था, सब्सटीट्यूशन मेथड से भी सोल्व किया था। तो ऊपर वाली हमारी फर्स्ट इक्वेशन, नीचे वाली हमारी सेकंड इक्वेशन, सेम वही चीज अभी तक जो हमने की है पीछे वाले पेजेस पर ग्राफिकल या फिर सब्सटीट्यूशन मेथड में, वही हमने एलिमिनेशन में की है अभी तक कि फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन हो गई। अब इनको एलिमिनेशन मेथड से सोल्व कैसे करना है, देखो एलिमिनेशन मेथड से सोल्व करने के लिए एक कंडीशन की जरूरत हमें होती है, और वो कंडीशन क्या है कि या तो हमारी एक्स वाली जो टर्म्स है ना वो बिल्कुल सेम होने चाहिए। जैसे यहां पर x है तो यहां पर भी x होना चाहिए, या फिर यहां पर 2x है यहां पर भी 2x होना चाहिए, इक्वल होनी चाहिए टर्म्स की वैल्यू, या तो x वाली टर्म्स की वैल्यू या फिर y वाली टर्म्स की वैल्यू। जैसे यहां पर प्लस का 3y है तो यहां पर भी अगर प्लस का 3y होता तो इजी हम इनको सोल्व कर पाते। लेकिन अगर इक्वल नहीं है, ना तो x वाली टर्म्स यहां पर इक्वल हैं ना ही y वाले टर्म्स इक्वल हैं। बहुत सारे कहेंगे कि y वाली टर्म्स तो इक्वल हैं, लेकिन भैया यहां पर ये प्लस में है, ये वाली माइनस में है, इक्वल नहीं है वो। अगर दोनों प्लस में होती या फिर दोनों माइनस में होती तो इक्वल होती। ना तो x वाली यहां पर इक्वल है ना ही y वाली हमारी यहां पर इक्वल है। तो हम इनको खुद से इक्वल करेंगे। अगर हमें इक्वल नहीं मिलती हैं तो हमें इक्वल करना होगा। जैसे यहां पर 2x है तो इसको भी हमें 2x बनाना होगा, और 2x बनाने के लिए क्या करें, जो भी हमारी फर्स्ट इक्वेशन है इस पूरी इक्वेशन को अगर मैं 2 से मल्टीप्लाई कर दूं, 2 से x को मल्टीप्लाई करूंगा तो 2x बन जाएगा, बना कि नहीं बना? तो करते हैं इस इक्वेशन को मल्टीप्लाई। तो यहां पर मैं लिखता हूं multiply equation first by 2। जो भी हमारी फर्स्ट इक्वेशन है इसको मैं 2 से मल्टीप्लाई कर देता हूं। यहां पर मैंने लिखा 2, ब्रैकेट लगा के जो भी हमारी फर्स्ट इक्वेशन है एज it is यहां पर उतार दूंगा। फर्स्ट वाली इक्वेशन हमारी x प्लस में 3y इक्वल्स टू में 6 ब्रैकेट क्लोज है। इसको मल्टीप्लाई करेंगे, यहां पर 2 को x से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये हो जाएगा 2x, उसके बाद प्लस का साइन एज it is, 2 को यहां पर 3y से मल्टीप्लाई करूंगा, टू थ्री जा सिक्स, वाई हमारा एज it is, equals का साइन एज it is, टू को यहाँ पर सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा ट्वेल्व। जो यहाँ पर हमारी एक नई इक्वेशन हमें मिल गई है, फर्स्ट वाले इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई करने के बाद ये हो जाएगी गाइज हमारी थर्ड इक्वेशन। अब जो भी हमारी सेकंड इक्वेशन है और थर्ड इक्वेशन है, इनको हमें देखना है। हम क्या कर सकते हैं कि जो भी हमारी थर्ड इक्वेशन है उसमें से सेकंड वाली इक्वेशन को माइनस कर सकते हैं। तो यहां पर उसके लिए मैं लिखता हूं subtract equation second from third. Third equation में से सेकंड इक्वेशन को हम सब्ट्रैक्ट करेंगे और सब्ट्रैक्ट कैसे करना है, थर्ड में से सेकंड को करेंगे तो थर्ड वाली इक्वेशन यहां पर लिखी जाएगी सबसे पहले, जो कि हमारी है टू एक्स प्लस में आ जाएगा सिक्स वाई और इक्वल्स टू में आ जाएगा ट्वेल्व। इसके बाद थर्ड में से सेकंड इक्वेशन को करना है तो इसी के नीचे लिखी जाएगी हमारी सेकंड वाली इक्वेशन, जो कि हो जाएगी हमारी टू एक्स माइनस में आ जाएगा थ्री वाई इक्वल्स टू में आ जाएगा हमारा ट्वेल्व। हमें थर्ड इक्वेशन में से सेकंड इक्वेशन को माइनस करना है तो यहां पर एक लाइन लगा करके माइनस का साइन लगा देंगे। अब यहां पर देखो टू एक्स है, माइनस करेंगे इसमें से टू एक्स को तो जीरो हो जाएगा, यानी कि ये वाली वैल्यूज कैंसिल हो जाएंगी। टू एक्स में से टू एक्स माइनस होने पर जीरो हमें मिलेगा, डायरेक्ट इस तरह से हम कट भी कर सकते हैं। अब इससे नेक्स्ट यहां पर देखो, यहां पर है सिक्स वाई, हमें माइनस करना है इसमें से माइनस थ्री वाई को, एक साइड में लिखो इसे, सिक्स वाई है इसमें से हम माइनस करेंगे, ये वाला माइनस साइन कौन सा आया है, ठीक है ये वाला, और ये वाला माइनस का साइन भी हमें लगाना होगा, तो माइनस में थ्री वाई, तो यहां पर क्या होगा सिक्स वाई, उसके बाद माइनस माइनस ये हो जाएगा हमारा प्लस में three y, six y plus में थ्री वाई करेंगे तो हमें मिल जाएगा नाइन वाई, या फिर इस तरह से भी आप समझ सकते हो माइनस माइनस ये हो जाएगा हमारा प्लस सिक्स वाई में से थ्री वाई को माइनस करेंगे, मतलब सिक्स वाई में से माइनस करेंगे माइनस थ्री वाई को, तो यहां पर मिलेगा हमें नाइन वाई। उसके बाद इक्वल्स का साइन लगा करके ट्वेल्व में से माइनस करेंगे ट्वेल्व को, यहां पर आ जाएगा हमारा जीरो, यानी कि ट्वेल्व में से ट्वेल्व माइनस हो जाएगा, या फिर इस तरह से कट भी कर सकते हैं। जो भी हमें यहाँ पर ये वैल्यू मिली है, यहाँ से y की वैल्यू इजीली फाइंड कर सकते हैं इस इक्वेशन से। तो y e as it is आ जाएगा, इक्वल्स टू में जीरो आ जाएगा, y के साथ में यहाँ पर ये क्या है नाइन मल्टीप्लाई में है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा डिवाइड में। आगे इसको सोल्व करेंगे तो y इक्वल्स टू में जीरो अपॉन में नाइन है, यहां पर एक लाइन लगा लेता हूं, y की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी जीरो अपॉन में नाइन है, तो ये हो जाएगा हमारा जीरो के, y की वैल्यू हमारी जीरो हमें मिल जाती है। जो भी y की वैल्यू हमें मिली है, इस y की वैल्यू को फर्स्ट या फिर सेकंड किसी भी एक इक्वेशन में पुट कर देंगे तो हमें x वेरिएबल की वैल्यू भी इजीली मिल जाएगी। तो यहाँ पर मैं फर्स्ट इक्वेशन को लिख लेता हूँ जो कि है हमारी x प्लस में थ्री वाई इक्वल्स टू में आ जाएगा सिक्स। जो भी हमने ये रफ वर्क किया है इसे हटा देता हूँ और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ put y equals to zero in equation first. जो भी हमारी फर्स्ट इक्वेशन है उसमें y की जगह पर हम जीरो पुट करेंगे तो x हमारा एज इट इज प्लस का साइन लगा लेंगे, थ्री हमारा एज इट इज y की जगह पर जीरो पुट करेंगे इक्वल्स टू में आ जाएगा सिक्स है। x की वैल्यू क्या होगी हमारी, देख सकते हो यहाँ पर थ्री को जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये जीरो हो जाएगा, लिखने की जरूरत नहीं है। इस साइड में हमारा सिर्फ x आएगा, इक्वल्स टू में आ जाएगा सिक्स है। जो भी हमने तीनों मेथड यूज किए हैं, चाहे ग्राफिकल मेथड यूज किया, चाहे सब्सटीट्यूशन मेथड यूज किया, चाहे हमने इस वाले पेज पर एलिमिनेशन मेथड यूज किया, तीनों मेथड में आपने देखा होगा बिल्कुल सेम यही एग्जाम्पल हमने रखा है। तीनों मेथड में हमारी y की वैल्यू जीरो मिली है हमें हर बार और x की वैल्यू हमें सिक्स मिली है। मेथड अलग-अलग हो सकते हैं और मेथड हमें सारे के सारे आने चाहिए, ग्राफिकल भी आना चाहिए, एलिमिनेशन भी आना चाहिए और सब्सटीट्यूशन भी आना चाहिए, क्योंकि हर एक मेथड से एग्जाम्स में हमसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तीनों मेथड को समझना है और जो भी क्वेश्चन है उनको इजीली सोल्व कर लेना है। सो, ये था last method chapter number three pair of linear equation in two variables को सोल्व करने के लिए। इसी एलिमिनेशन मेथड के साथ introduction to pair of linear equation in two variables chapter number three का जो भी इंट्रोडक्शन है वो हो जाता है कंप्लीट। उम्मीद करूंगा जो भी कॉन्सेप्ट है एग्जांपल के साथ जो भी एक्सप्लेन किए गए थे सभी के सभी कॉन्सेप्ट आपको समझ आए होंगे। अगर आए हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने क्लासमेट्स के साथ शेयर कर देना, जितने भी नए स्टूडेंट्स हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। क्लास टेंथ से रिलेटेड जो भी एजुकेशनल कंटेंट है, जो भी एजुकेशनल वीडियोज हैं, इसी तरह से चैनल पर आती रहेंगी। सो, इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं आपसे इसी तरह के नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में।